सबसे पहला डिस्ट्रीब्यूशन है डिस्क्रीट यूनिफॉर्म। प्लीज समझिएगा, लिखेगा कोई नहीं अभी, क्योंकि ये समझने बहुत जरूरी है। वीडियो मिलेगा, दो बार सुनो, तीन बार सुनो, इनको पर सुनना पड़ेगा, मुझे पता है, क्योंकि क्वेश्चन देख के पहचानना पड़ेगा ना कौन सी प्रॉब्लम है ये। या इत, आपका दिमाग इससे भी ज़्यादा आगे तेज चलेगा, आप तो बता सकोगे एग्जामिनर को इसकी जगह ये यूज़ करेगा तो ज़्यादा बेटर रिजल्ट आएँगे, मतलब यू कैन एडवाइस। तो वो उसके लिए नॉलेज चाहिए ना, तो पहले नॉलेज देनी है, फिर आप सजेशंस भी देंगे, वो माँगता है सजेशंस। डिस्क्रीट यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन, आप यूनिफॉर्म, स्कूल यूनिफॉर्म जानते हैं? हाँ जी, एक जैसा ना?
Yes sir.
हाँ, लेकिन यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन की कुछ खास बातें हैं, वो खास बातें याद रखनी है। पहली, पहली खास बात है मेरे बच्चों, equal probability to all possible values, equal probability to all possible values, सभी पॉसिबल वैल्यूज की इक्वल प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए। ओके जी, पहली कंडीशन ये है। दूसरी condition, consecutive integers, consecutive integers, why integers I am using the word, बताइए। कभी भी कोई इवेंट टक्कर करेगा, क्या 1.3 डेथ हो सकती है? क्या 2.57 स्टूडेंट क्लास में आ सकते हैं?
No sir.
डेथ कितनी हो सकती है? 0, 1, 2, 3, इंटीजर्स है ना। और 1 2 3 बात कर रहा हूं तो कंसेक्यूटिव बात कर रहा हूं ना, एक के बाद एक। अरे समझो,
Yes sir.
हमारी कोई जेन्युइनली प्रॉब्लम नेगेटिव से स्टार्ट नहीं होती मेरी बेटिया, लेकिन एग्जामिनर कोई भी फंक्शन ऐसा बना सकता है जिसकी रेंज कहां से शुरू हो, नेगेटिव से। लेकिन वैसे हम बात क्या करते हैं, हम being an actuary, number of accidents, number of claims, number of policies, तो वो नेगेटिव नहीं हो सकती बेटा। आप कॉइन कितनी बार टॉस कर सकते हो? मिनिमम जीरो, जीरो से स्टार्ट होगा ना बेटा, 1 2 3, 2.5 टाइम्स तो टॉस नहीं कर सकते। तो कोई भी लाइफ में इवेंट अगर करेगा तो इंटीग्रल वैल्यू होनी चाहिए ना बेटा वो। अरे क्लियर है मेरी बात? मस्ट बी एन, हाँ, consecutive integers must be, must be evenly spaced, evenly spaced with a space of 1, with a space of 1. ये दो बातें अगर सेटिस्फाई हो जाती हैं तो वो डिस्क्रीट यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन है। जैसे उदाहरण, उदाहरण देखें बच्चों, उदाहरण नंबर 1, ये प्रोबेबिलिटी मास फंक्शन है, मुझे बताओ कितने फेस हैं यहाँ पर? एक मिनट रुक जाओ, कितने फेस हैं? और कोई भी एक फेस आने की प्रोबेबिलिटी क्या है? क्या सभी कोई भी फेस आएगा उसकी probability equal probability to all possible values?
Yes, sir.
अच्छा, इनमें गैप कितनी वैल्यूज का है? क्या ये इवनली स्पेस्ड है विद स्पेस ऑफ वन? तो क्या ये एग्जांपल चीख चीख के कह रहा है कि भाई मैं डिस्क्रीट यूनिफॉर्म का एग्जांपल हूं?
Yes, sir. Yes, sir.
ओके, दोनों कंडीशन सेटिस्फाइड है ना मेरे बच्चे? एग्जाम्पल टू मेरे बेटा, क्या ये डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है?
No, sir.
नहीं ना, इसको ऐसे लिखो, इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप। रुक जाओ, एक्स को जीरो रखो, क्या आंसर आएगा बताओ? वन नहीं, एक्स को जीरो रखने पे वन पॉइंट पॉइंट सिक्स आ रहा ना, इसको
Yes, sir. Point six.
चेंज कर देता हूँ इसको। और वन रखने पे
Point four.
क्या, क्या जीरो की प्रोबेबिलिटी और वन की प्रोबेबिलिटी सेम है?
No, sir.
लेकिन ये इवनली स्पेस्ड है, स्पेस वन है ना लेकिन इसके अंदर, लेकिन इक्वल प्रोबेबिलिटी कंडीशन नहीं है ना।
Yes, sir.
So this is not an example of uniform distribution.
No, sir.
अरे बोल बेटा।
Yes, sir.
ओके, और अब बताना मेरे बच्चे, tossing a coin getting head and tails, head को जीरो मान लिया, टेल्स को वन मान लिया, अब बताओ क्या ये डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है?
Yes.
Equal probability to possible values and evenly spaced with a space of one. Yes, this is, this is, this is example four मेरे बेटा।
No, sir. This is not.
No, sir.
Why?
It is not evenly spaced in space of one.
Yes, it is not evenly spaced with a space of one. लेकिन इक्वल प्रोबेबिलिटी तो है ना, दोनों, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए कि नहीं?
Yes, sir.
So this is also not discrete uniform.
Yes, sir.
अरे बोलो भाई। हम्म, अच्छा जी, फिफ्थ एग्जांपल यहां लिख रहा हूं।
No, sir.
सर ये इक्वल प्रोबेबिलिटी तो है बट इसमें इवनली स्पेस्ड बाय वन नहीं है सर बाय टू है।
हाँ बेटा, तुम्हारे माइक में डिस्टर्बेंस आ रही है अगर आप बोलते हो तो बहुत ज़्यादा। सही है ना बिल्कुल वो? क्या ये डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है ये?
No, sir.
हाँ इक्वल प्रोबेबिलिटी है, यस। इवनली स्पेस्ड है, यस। पर हमें क्या चाहिए? Evenly spaced with space of, ये तो टू है ना।
Yes, sir.
सच में आप लोग स्टैटिस्टिक्स ऑनर्स के बैच में चले जाना अपने कॉलेज में, थर्ड ईयर के बच्चे को बुलाना, आ बेटा बताइए डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है, बोलेगा हाँ। सच बता रहा हूँ मैं तुम्हें ये बात। अरे तुम हैरान हो रहे मेरी तरफ देख के ऐसे, सच में अगर ऐसा ना हो तो बताना आप जाके। मैं तो छोटी छोटी चीजें जानता हूँ। कल मेरा इंटरव्यू लिया बायजूस पे, स्टैटिस्टिक्स की फैकल्टी हायर करनी थी मुझे, तो उन्होंने बोला बड़ी रिक्वेस्ट है मनीष सर दस क्वेश्चन पूछ लो सर इससे। कैन यू बिलीव मैंने क्या क्वेश्चन पूछे उससे? तुम हैरान हो जाओगे मैंने क्या क्वेश्चन पूछे उससे। मैंने कहा बेटा what is the difference between PDF and PMF? She has done MSc and she is she has cleared C S NET also. मैंने बोला पीडीएफ और पीएमएफ में फर्क क्या है? बोला वो डिस्क्रीट का होता है, वो कॉन्टिन्यूस का। मैं चलो अच्छी बात। मैं दूसरा क्वेश्चन, क्या दोनों प्रोबेबिलिटी देते हैं या कोई एक प्रोबेबिलिटी देता है? बोले सर दोनों ही प्रोबेबिलिटी देते हैं। इतनी बेसिक सी चीजें हैं बहुत छोटी छोटी। फिर फिर मैंने पूछा और अगले क्वेश्चन पे चला गया मैं उसको आगे। मैंने पूछा what is the difference between binomial and geometric, ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन के बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चन पूछे। वो तो मैं अंदर तो घुसा ही नहीं उसमें अभी तक। बेस थ्योरम लास्ट मैंने पूछे तेरे को क्या आता है बता दे। वो बोले सर प्रोबेबिलिटी आती है। मैं बेस थ्योरम बता कहाँ काम आती है, क्या होता है बेस थ्योरम, वो भी नहीं बता पाई वो लड़की। और नौकरी चाहिए, डिमांड करते हैं सर मुझे तो बारह लाख का पैकेज चाहिए। सच्चाई है ये। हमारे देश में पीएचडी मिल जाएँगे, एमएससी तो ऐसे ही मिल जाएँगे हर जगह रखे हुए, आता नहीं आता वो that is a different issue. तभी तो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में प्लेसमेंट किसकी है, जिसकी नॉलेज है। बाकी वरना सरकारी माँ बाप को धोखा दे रहे होते हैं, सरकारी नौकरी तैयारी कर रहे हैं। अरे वहाँ कहाँ होना है जब पच्चीस लाख लोगों में कॉम्पीट करना है, तुम हजार वाले तो कॉम्पीट नहीं कर पा रहे भाई, कॉर्पोरेट में तो हजार ही होंगे। तो ये डिफरेंस है। क्या ये समझ में आया बेटा?
Yes, sir.
दोबारा दोबारा से उतारो, पहले उतारो उतारो।
Yes, sir.
और ज़्यादा बच्चे कोशिश किया करो ऑफलाइन आने की, मज़ा आएगा। मुझसे यही क्लास दरवाज़ा बंद करके कमरे में रिकॉर्ड करने को बोलते हैं, कुछ नहीं पढ़ाया जाता मेरे से। आप लोगों की शक्ल देख के तो निकलता है अंदर से। लिख लिया?
Done, sir.
ओके। हम्म। लिख लिया बेटा, पीछे। हाँ, देखो। हम्म। देखो बेटा, मैं रिपीट कर रहा हूँ कुछ इसमें से पांचवा वाला क्वेश्चन। मैंने पांचवें वाले एग्जाम्पल में ये लिखा था। अब आपको ना, आपको स्मार्ट बच्चे बनना है, क्योंकि आप लोगों को मैंने ट्रांसफॉर्मेशन सिखाई हुई है। आ, इसको डिस्क्रीट यूनिफॉर्म बनाना है अब आपको। क्यों? वरना मैं बोलूँगा इसका मीन निकालो, वेरिएंस निकालो, तो आपको बहुत लंबी कहानी करनी पड़ेगी। जबकि यूनिफॉर्म का मीन वेरिएंस तो हमारे टिप्स पे हो सकता है, क्योंकि वो तो स्टैंडर्ड डिस्ट्रीब्यूशन है, हम याद भी कर सकते हैं, एक जैसा होगा ना हमेशा। तो इसको डिस्क्रीट यूनिफॉर्म बनाना है। क्या मैं y वेरिएबल को x बाय टू ले सकता हूँ?
तो Very good तो मेरे बेटा y को x by two x को ज़ीरो रखो यहाँ पर।
Yes, sir.
अरे ज़ीरो ही आएगा ना y। X को टू रखोगे तो वन आएगा, x को ट्वेंटी टू रखोगे तो इलेवन आएगा ना।
Yes, sir.
अरे अब अब बताओ, क्या ये अब बन गया? <laughs> नहीं समझ में आया बात।
यस।
सर एक बार फिर से बताना।
आ जाओ फिर से। बेटा y को मैंने x by two ले लिया मेरे बच्चे। अब तू x को ज़ीरो रख तो y भी ज़ीरो आएगा। X को टू रख y one आएगा। X को फोर रख y to आएगा। X को सिक्स रख y three आएगा। आएगा कि नहीं मेरी बिटिया?
हाँ जी सर।
तो ये y, क्या ये वाला डिस्ट्रीब्यूशन डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है कि नहीं है?
ये है।
लेकिन लेकिन ये एक बच्चा बोला, सर, मैं तो ऐसे नहीं करना चाहता, मैं तो ऐसे करना चाहता हूँ।
Yes, sir.
I want to take y as this तो बताओ, रखो जरा y को वैल्यू बारी बारी से। X को ज़ीरो रखो, x zero है ना?
यस।
तो क्या आंसर आया बताओ y?
One
One.
X को टू तो
टू
ट्वेंटी टू तो ट्वेल्व आया ना? क्या ये भी डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है?
यस।
नहीं समझ में आया तो बताना बेटा, शारवी नहीं आया समझ में। ट्रांसफॉर्मेशन किया बेटा। हम्म? मेरी बात ध्यान से सुनो। आपने दोनों डिस्क्रीट यूनिफॉर्म बनाए। अब इन दोनों में भी मुझे प्रेफर करना हो कि जिससे मुझे ज़्यादा फास्ट आंसर आएगा तो वो कौन से वाला होगा थोड़ी देर में पता चलेगा। इन दोनों, ये दोनों ठीक हैं, लेकिन इनमें से भी और फास्ट तो कौन से वाला प्रेफर करेंगे हम लोग, वो अभी आएँगे, येलो वाला कि ब्लू वाला, ये भी डिसाइड हम करेंगे थोड़ी देर में। पहले इतना क्लियर है कि नहीं है बताइए। तो मतलब कुछ प्रॉब्लम डिस्क्रीट यूनिफॉर्म नहीं है, लेकिन हम बना सकते हैं कि नहीं उनको? बना सकते हैं।
Yes, sir.
हाँ ये कहना चाह रहा था बस मैं यहाँ पर ट्रांसफॉर्मेशन से। यहाँ पर y, ये जी ऑफ़ एक्स है ना बेटा, फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स, तो फ़ंक्शन ऑफ़ एक्स में क्या ले रहा हूँ उस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन बन रहा है ना बेटा। हम्म नेक्स्ट पेज पे चलूं, एग्जांपल नेक्स्ट लिखो, लिखो इसको, यहाँ कहीं हिंदी में लिख लेना कि ये फंक्शन डिस्क्रीट यूनिफॉर्म नहीं है, हमने ट्रांसफॉर्मेशन यूज करके इसको डिस्क्रीट यूनिफॉर्म बनाने की कोशिश की है। तो दो बन गए हैं, अब दोनों में से किसको प्रेफर करें? एक्स तो बेटा जीरो है लेकिन, है ना बेटा, यही एक्स डल सकता है और कोई नहीं डालेगा बेटा।
दीपांशु तुम तो ऑफलाइन आओ यार।
ठीक है सर।
हम्म, अच्छा लगेगा आना। चलें आगे।
Yes, sir.
हम्म, एक और एग्जाम्पल देखो मेरे बच्चों, अभी अभी तो मैंने फॉर्मूला बताया नहीं है, एग्जाम्पल भी खेल रहे हैं। X is equal to x, x आपका minus five, minus four, minus three, zero, three, four और फाइव। क्या ये डिस्क्रीट यूनिफॉर्म है?
Yes sir.
अरे ग्यारह वैल्यू है ना, पाँच नेगेटिव, पाँच पॉजिटिव और एक जीरो, तो Equal probability to all possible value है और हर Value evenly space with space of one है।
Yes sir. Yes sir.
Yes, sir.
देखो शारवी, मैंने क्या किया, आप मुझे बोल रहे थे सर नेगेटिव में नहीं आ सकता, हम प्रॉब्लम तो बना ही सकते हैं ना, शायद उसका लॉजिक नहीं होगा कोई। अरे है कि नहीं? मैं इसका कोई लॉजिक नहीं बता पाऊँगा, लेकिन हम नंबर्स देके प्रॉब्लम तो बना ही सकते हैं इसे। तो this is also discrete uniform, correct है बेटा? हम्म,
Yes, sir.
Okay, अब मैं फॉर्मूला बनाना सिखा रहा हूँ आपको, ये लिख लिया ये वाला। हम्म, तो मेरे बच्चे P M F is equal to, P M F कैसे बनेगा probability mass function? Number, hash का मतलब number of possible values, number of possible values. अरे समझ में आ गया? अब जैसे उदाहरण के तौर पे, अब ये नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज कैसे आएँगी sir? How to find number of possible, अरे काउंट कर लो, हमेशा हर बार काउंट नहीं होगा। नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज का फॉर्मूला देखिए, largest value minus smallest smallest value plus one is the formula. Largest value minus the smallest value plus, okay, जैसे कि इस वाले केस में one two three four five six, ये तो काउंट ही कर लो, सिक्स है। अरे काउंट करने से सिक्स आता है ना, पर अपना तरीका लगाता है। लार्जेस्ट वैल्यू क्या है? सिक्स, स्मॉलेस्ट क्या है? प्लस वन। बताओ आंसर सिक्स आ रहा है कि नहीं आ रहा? अरे बोलो बेटा। Okay, x eleven twelve eighty nine, कितनी वैल्यूज हैं? Largest value minus eleven plus, अरे आ जाएगा आंसर। कितना आएगा बेटा? आया समझ में कि नहीं आया पहले बताओ।
आ गया सर।
मुबारक हो। इधर देखो अब, x a a plus one, a plus two, b minus one, b, क्या ये values evenly spaced with a space of one है?
नो सर।
ना कहने का कारण बताएँ।
सर क्यों? क्योंकि स्टार्टिंग में ए है, आखिरी में बी है, हमें ये नहीं पता कि ए और बी में कितना गैप हो सकता है।
बस इतनी जल्दी कंक्लूड कर दिया। अरे ए के बाद कौन से टर्म है? ए प्लस वन के बाद, अरे evenly space with space of one तो है यार, और बी माइनस वन के बाद क्या है?
A plus one, A plus two,
हमें क्या मतलब क्या वैल्यू आएगी वो, हमें, हमें ये मतलब है ना कि इवनली स्पेस होना चाहिए बेटा, और स्पेस ऑफ वो दिख रहा है ना मेरे बच्चों। तो नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज बताओ क्या होगी।
यस।
तो इसका पीएमएफ क्या हो जाएगा? वन अपॉन,
B minus.
और रेंज क्या हो गई आपकी? अरे यही हुई ना, नहीं समझ में आई बात? आ गई? अभी फंसोगे, उतार लो पहले।
ओके, तो कभी भी डिस्क्रीट यूनिफॉर्म का फंक्शन बनाना हो तो फंक्शन का फॉर्मूला क्या है? One upon number of,
Possible values.
Yes बेटा
तो एक बार ये सेकंड वाला एक बार क्लियर कर दीजिए प्लीज।
पूछो।
89 माइनस 11 प्लस 1।
हाँ, लार्जेस्ट वैल्यू क्या है इसकी?
89 सर।
स्मॉलेस्ट,
11 नहीं, ये तो मुझे क्लियर हो गया, बट ये 79 आया इसका, अ, जैसे 11 12 1 1 का बीच में गैप है, तो 79 आया इसका बात सर। मैं ये मतलब मुझे थोड़ा लाइक फर्स्ट में 6 माइनस 1 प्लस 1 इक्वल्स 6 ही आया था,
हाँ
इसमें थोड़ा क्लिक नहीं हो रहा मुझे।
माता रानी देख रही हो, पर नवरात्र चल रहे हैं। अरे ये छह वैल्यू तो छह ही आएगा ना, और ये 79 वैल्यूज हैं, क्योंकि अगर वन से शुरू करता तो 89 होती ना, तो 10 वैल्यू कम कर दे 89 में से।
मैं तो मैंने सोचा एक्चुअली यही था चीज, बट मेरे को एक बार था मैं क्लियर कर दूँ।
हाँ ठीक है, चलो देखो आ जाओ। Okay, discrete uniform, probability mass function 1 upon minus plus 1, x is equal to A, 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 B, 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 B minus A plus 1, है ना, यही बात हुई थी ना अपनी। A, A plus 1, A plus 2, B minus 1 और B। तो A क्या हो गया इसमें बेटा, स्मॉलेस्ट हो गया ना आपका, A is the smallest और B is the largest.
Yes, sir. Largest.
And number of possible values का फॉर्मूला यही होता है मेरे बेटा। अरे b minus a plus one ही होता है ना बेटा। हाँ, मीन बेटा, मीन एक्सपेक्टेशन ऑफ एक्स ही बोलते हैं ना मेरा मीन है ना। It is always upper limit largest value plus the smallest value divide by two.
Yes, sir.
So a plus, याद करने में फायदा है कि सॉल्व करना है आपको? सॉल्व करके यही आंसर आएगा। अरे यही आएगा, ठीक। ये मीन है इसका। वेरिएंस पहले लिख देता हूं, नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज का square minus one upon twelve, ये फॉर्मूला होता है। तो बताओ ऊपर क्या आएगा? B minus A
Minus a plus 1
का square minus one Upon,
whole square. 12.
अरे यही आएगा ना बेटा।
Yes, sir.
पर याद कैसे रखना है? नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज का square minus one upon twelve, ऐसे याद रखना है। नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यू तो हमें याद ही हो गई है बेटा। आ गई बात समझ में कि नहीं आ गई? अब आपको चमत्कार वाली बात दिखाते हैं। इसका पर्टिकुलर केस, इसका पर्टि-, आपकी सभी किताबों में, हर किताब में सिर्फ ये पर्टिकुलर केस ही दिया होता है। पर्टिकुलर केस क्या है ये पर्टिकुलर केस? अगर आप मेरे बेटा इस ए को वन कर दें और इस बी को एन कर दें, बी को क्या कर दें बेटा? एन, तो बताओ क्या बन जाएगा ये?
One, two, three, and two.
हाँ, एक्स की range one Two three dash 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 N आएगा ना, तो कितनी वैल्यूज है?
And minus two and ten. And minus
एन है ना, वन बाय एन आंसर आएगा कि नहीं आएगा? तो मीन क्या होगा? A plus B by two. अरे बोलो बेटा,
N plus 1 by 2.
वेरिएंस क्या होगा?
N square minus 1 by 12.
होगा कि नहीं होगा? तो क्या ये पर्टिकुलर केस बन गया कि नहीं बन गया? हाँ उतारो पहले फिर बताते हैं। अरे पर्टिकुलर केस बन गया ना, कौन सा वाला केस बन गया? जैसे आपने सबसे पहले किया था, डाइस रोल की थी, one two three four five six था। तो पर्टिकुलर केस में रेंज कहां से स्टार्ट होती है? वन से, कहां तक जाती है? एन तक।
N.
ये पर्टिकुलर केस होता है। और जनरल केस में कहीं से भी जा सकती है, कहीं से कहीं तक। अरे भाई म्यूट कर ले अपना, अ, बहुत बहुत डिस्टर्बेंस आ रही है बेटा।
तो ज़्यादातर बुक्स में हर जगह पे पर्टिकुलर केस ही दिया होता है। लिख लिया बेटा, आ जाओ एग्जाम्पल, सब कुछ मेमोराइज कर लेना, इसके ऊपर ही सारी कहानी है, ठीक। सो मैं आपको दो एग्जाम्पल दे रहा हूं। एक एग्जाम्पल ये है जिसकी रेंज है 0 1 2 3 डैश डैश एन, और एक एग्जाम्पल ये है x 1 2 3 dash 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 N. कौन सा पर्टिकुलर केस है, कौन सा पर्टिकुलर केस नहीं है?
Second one.
पर्टिकुलर है, एक और जनरल है।
यस, तो बताओ इसका पीडीएफ क्या हो गया, पीएमएफ क्या होगा, वन अपॉन, बताओ इसका मीन क्या हो गया,
One upon n. N plus one by two.
इस यस वेरिएंस बेटा।
N square minus one by two.
Okay, now coming to the white वाला, अब इसका पीएमएफ क्या होगा?
One upon n plus one.
B minus A
हाँ, B minus A plus one, तो एन प्लस वन हुआ ना, mean
Yes, sir.
Variance,
N plus one whole square minus one upon twelve.
फर्क है ना, बहुत फर्क है ना बेटा।
Yes.
ये फर्क नहीं आइडेंटिफाई कर पाते लोग, बोलते हैं ये भी यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म एक ही से कर देते हैं पर्टिकुलर केस ही, उसको बच्चे पर्टिकुलर केस से कर देते हैं, फिर कहते हैं सर मेरा तो आंसर मैच नहीं कर रहा, फिर इसने आंसर गलत किया बुक ने, इसका मतलब। <laughs> हाँ, सच में ऐसा ही होता है। तो अब आप गलती तो नहीं करेंगे ना? अब मुझे एक बात बताओ, आप पर्टिकुलर कभी भी ट्रांसफॉर्मेशन करोगे तो पर्टिकुलर केस बनाओगे या जनरल केस?
Particular.
तो अब मुझे वापस जाना पड़ेगा थोड़ा सा यहाँ पर। <laughs> तो अगर मुझे ट्रांसफॉर्मेशन करनी ही है तो मैं कैसा केस बनाने की कोशिश करूँ बेटा? Particular case. This was the easiest one ना, सीधा मीन वेरिएंस डायरेक्ट आता है कि नहीं आता?
Yes sir.
ऐसे करो, करने से कोई मुझे फर्क नहीं पड़ता, पर जब ट्रांसफॉर्मेशन करनी है तो हम आसान करें अपने काम को, right? So which is more advisable here is the yellow one. हाँ जी बेटा, चलो जी हो गया। तो देखो हमने एग्जाम्पल भी बताया आपको, कंपैरिजन भी बता दिया, सारा सब क्लियर कर दिया एक एक चीज। तो एक छोटा सा एग्जाम्पल मुझे बता दो। Rolling a dice, rolling a dice, a dice has how many, die, sorry rolling a die, dice बोलते हैं ना सिंगुलर को। अरे बोलो, अंग्रेजी तो मैं आती है, मैं तो मैथ्स ही आता है बस। सिक्स ना, डाई, डाइस बोलेंगे ना, हाँ डाई इज, प्लूरल, हाँ। So rolling a dice, what is the mean and variance? तो dice has how many faces? Six. कोई भी एक फेस आने की प्रोबेबिलिटी क्या है? तो क्या ये यूनिफॉर्म का एग्जाम्पल है कि नहीं है? आप इसकी फोटो बनाएँगे तब भी ये फोटो चिक चिक के कैरी होगी, मैं यूनिफॉर्म हूँ। ये एक्स है यहाँ पर, ये प्रोबेबिलिटी है यहाँ पर, ये वन बाय सिक्स है, ये ज़ीरो है, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। अगर मैं ग्राफ दिखाऊं मेरे बेटा यहाँ पर आपको, तो वन की प्रोबेबिलिटी भी वन बाय सिक्स, तो ये यूनिफॉर्म दिख रहा है ना ग्राफ एकदम, है ना बेटा?
Yes sir.
हाँ। तो ऐसा क्या होता है, कहता है arrival pattern is uniform. Arrival pattern of claims कैसा है? यूनिफॉर्म है, एक जैसा, कोई भी हर रोज एक क्लेम आ रहा है, हर रोज क्या आ रहा है बेटा? एक क्लेम आ रहा है, तो यूनिफॉर्म हो गया ना पैटर्न। इसका मतलब हर रोज एक क्लेम आ रहा है बच्चों, हर रोज में गैप कितना है दिनों में,
One.
अपने आप ही पता चल रहा है। हर साल एक, एक, एक क्लेम आ रहा है, हर साल वन, हर दो साल में एक क्लेम आ रहा है, तो वो यूनिफॉर्म नहीं है, बनाना पड़ेगा ना उसको। हाँ प्लीज।
Yes sir.
तो लैंग्वेजेस ऐसी होती हैं बेटा वहाँ पर। अब आप इसका मीन बताएँगे मेरे बेटा क्या आएगा, और वेरिएंस मेरे बेटा,
Thirty five upon twelve.
बेटा नंबर ऑफ टर्म्स ना, नंबर ऑफ पॉसिबल वैल्यूज का स्क्वायर माइनस वन, तो छह वैल्यूज हैं, सिक्स का square thirty six minus one is thirty five by twelve. Okay done. तो डिस्क्रीट यूनिफॉर्म इज ओवर। हम्म,
ये हमने उसी से तो बनाया जो b माइनस ए, मतलब b को n ले लिया और a को 1 ले लिया।
हम्म। हाँ, वो पर्टिकुलर केस बनाया ना उससे, जनरल वाले फॉर्मूले से पर्टिकुलर केस बनाया, राइट। तो ये तो मैंने एग्जांपल दिया कंपैरिजन करने के लिए, ऊपर वाला जनरल है, नीचे वाला पर्टिकुलर केस है, देखो।
नहीं, अब दोनों में डिफरेंस आया, तो हम लोगों ने उसमें b को n ले लिया और a को 1 ले लिया, तो हमारा वो पर्टिकुलर बना।
हाँ
जो लेकिन ये ऊपर वाला है n प्लस वन का स्क्वायर माइनस वन बाई ट्वेल्व,
बेटा, वो आप ए बी में खो गए हैं, वहाँ, वहाँ यहाँ ए बी नहीं है बेटा कहीं पे भी। ये मैंने जनरल पर्टिकुलर केस ही दिया है, ये जनरल केस ही दिया है, बनाना नहीं पड़ा है आपको। दो अलग अलग रेंज दिए ना बेटा मैंने, आप रेंज देख के तो पता लगाएँगे ना बेटा, नहीं समझे? हम्म।
तो हमने ए ही हमारा 1 था, उसमें तो 0 से स्टार्ट हुआ।
ए इसलिए लिया मेरे बच्ची, ए कुछ भी हो सकता है, A can be minus five, A can be zero, A can be ten. लेकिन ज-, अगर आप उस ए को वन ले लेते हैं और उस बी को एन ले लेते हैं, वन टू एन टर्म्स हो गए ना, तो वो पर्टिकुलर केस ही होगा सिर्फ, इसके अलावा किसी और टर्म्स पे वो पर्टिकुलर केस नहीं होगा मेरे बेटा। नहीं समझ में आ रहा नो? आ गया। So this is discrete.